हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and vlogs में। तो आज हम बनाएँगे काले छिलके वाले उड़द दाल से दाल मखनी। तो इसे हम बिना भिगोए बनाएँगे फ्रेंड। दाल मखनी बनाने के लिए क्या होता है कि रात भर आपको इस दाल को भिगो कर रखना पड़ता है, लेकिन हम झटपट ये दाल मखनी बनाकर तैयार करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ video को फुल वॉच करें। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दाल मखनी बनाने के लिए एक कटोरी काला छिलके वाले उड़द का दाल लिए हैं, खड़ा दाल। इधर पानी गर्म होने के बाद दाल को डाल दिए हैं। अब हम इसको पाँच मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं। पाँच मिनट हो गया है, आप देख सकते हैं हल्का दाल फूल गया है। तो अब हम इसको लगड़ लगड़ कर अच्छी तरह से धोएँगे ताकि जो भी इसमें गंदगी होगा वो अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगा। आप देख सकते हैं फ्रेंड, पानी कितना काला हो गया है। तो हम इसको अच्छी तरह से तीन से चार पानी से धो लिए हैं। अब अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। तो इधर एक कटोरी पानी डालेंगे, उसके बाद हम दाल को डाल देंगे कुकर में। पानी एक केजी का लगभग है, उसमें हम एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे, चार पाँच कली लहसुन का डालेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, इससे अच्छे कलर आएँगे। टेस्ट अनुसार नमक डालेंगे और ढक्कन लगाकर चार से पाँच सीटी आने तक पकाएँगे। जब तक इधर सीटी लग रहा है तब तक हम इधर मखाना भून लेते हैं। दाल मखनी में तो मखाना का ज़रूरी होता है फ्रेंड। तो आधा कटोरी हम मखाना डालकर लो फ्लेम में चलाते हुए एकदम क्रिस्पी होने तक मखाना को भून लिए हैं। मखाना भूनने में इसमें कोई भी तेल या घी का यूज नहीं करना है, ऐसे ही भून लिए हैं। तब तक इधर दाल भी सीटी लग गया है, ठंडा हो गया है फ्रेंड, आप देख सकते हैं दाल अच्छी तरह से पक गया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसमें तड़का लगाएँगे। तो इधर कढ़ाई गर्म होने के बाद दो चम्मच घी डालेंगे, देसी घी। घी में ही दाल मखनी का अच्छे टेस्ट आता है फ्रेंड। तो घी को गर्म होने के बाद वन टीस्पून जीरा डाले हैं, दो तेज पत्ता डाले हैं, उसको चलाते हुए भूनना है। उसके बाद हम तीन बड़े साइज़ के प्याज को बारीक काट कर डालेंगे, तो इसको भी चलाते हुए भूनेंगे।
इस तरीके से आप देख सकते हैं। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है, आप देख सकते हैं फ्रेंड। तो अब हम इसमें दो चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसको भी चलाते हुए एक से दो मिनट तक भूनेंगे। तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी अच्छी तरह से भून गया है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें तीन टमाटर का प्यूरी डालेंगे। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, इससे अच्छे कलर आएँगे हमारे दाल मखनी में। तो सबको चलाते हुए अच्छी तरह से भूनेंगे, ढक कर पकाएँगे, बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहेंगे। तो टमाटर अच्छी तरह से पक गया है फ्रेंड। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून जीरा पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून अमचूर पाउडर डालेंगे। अब हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे और ढक्कन लगाकर चार से पाँच मिनट तक पकाएँगे। बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहेंगे। तो मसाला अच्छी तरह से पक गया है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। साइड से ऑयल छोड़ दिया है मसाला। तो अब हम इसमें भुने हुए मखाना को डाल देंगे। मखाना एकदम अच्छी तरह से भुना हुआ है फ्रेंड, आप देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी मखाना है। तो इसको भी चलाते हुए मसाले के साथ भून लेंगे एक दो मिनट तक। मखाना को अच्छी तरह से मसाले में मिला लिए हैं फ्रेंड, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसको ढककर एक मिनट के लिए पकाएँगे। तो एक मिनट तक ढककर हम पका लिए हैं। इधर हम पानी गर्म होने के लिए भी रखे हैं एक साइड। तो मसाले अच्छी तरह से भुनने के बाद हम इसमें दाल मखनी को डाल देंगे, उबला हुआ उड़द दाल को। अब हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो फ्रेंड, हम इसमें एकदम उबलता हुआ पानी यूज करेंगे, ठंडा पानी बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें उबला हुआ पानी को डाल देंगे।
तो आधा लीटर के करीब पानी हम यूज़ किए हैं फिर से। तो अब हम इसमें वन टीस्पून गरम मसाला डालेंगे। ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और अच्छी तरह से मिला देंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं। एक उबाल आने तक पकाएँगे। एक उबाल आ गया है, अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, अच्छी तरह से दाल मखनी तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें तड़का लगाएँगे, घी का तड़का। तो दो चम्मच घी लिए हैं फिर से, गर्म हो जाने के बाद वन टीस्पून लाल मिर्ची डाले हैं, उसके बाद ऊपर से डाल दिए हैं तड़का को। इससे क्या होता है कि
दाल मखनी देखने में एकदम ढाबा स्टाइल लगता है, होटल के जैसा।
फ्रेंड तो अब हम इसमें ऊपर से मक्खन डाल दिए हैं और ताज़े फ्रेश मलाई को अच्छी तरह से मिला लेने के बाद ऊपर से डाल दिए हैं, गार्निश कर दिए हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, एकदम डिलीशियस हमारा दाल मखनी तैयार है, एकदम होटल जैसा। तो आप इसे चावल के साथ, रोटी, पूड़ी, पराठे किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो सबको अच्छी तरह से मिला दिए हैं। वाह, आप देख सकते हैं फ्रेंड, कितना डिलीशियस हमारा दाल मखनी बनकर तैयार है, एकदम होटल के जैसा। तो उम्मीद करेंगे फ्रेंड कि आपको ये दाल मखनी की रेसिपी ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा फ्रेंड तो आप अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।